Shut up and sit down.
निबंध कैसे लिखें। पिछले पाठों में आप सार लेखन और भाव पल्लवन के बारे में पढ़ चुके हैं। आशा है कि आप अब तक अपनी बातों को लिखित रूप में ठीक ढंग से व्यक्त करना सीख चुके होंगे। आपने यह भी पढ़ा कि निबंध लिखते समय अपने भावों और विचारों को एकत्रित कर उन्हें सही क्रम देना, उदाहरण देकर अपनी बात की पुष्टि कर उन्हें प्रभावशाली ढंग से कहना या लिखना ही निबंध लिखने का कौशल है। अब तक आप कई सुप्रसिद्ध रचनाकारों के निबंध भी पढ़ चुके हैं। क्या आप जानते हैं कि लेखन या रचना का सर्वोत्तम रूप निबंध में ही देखने को मिलता है और निबंध को ही उत्तम गद्य लेखन की कसौटी माना गया है। इस कला में आप भी सिद्धहस्त हो सकते हैं। आइए यह हम इस पाठ में सीखते हैं। उद्देश्य। इस पाठ को पढ़ने के बाद आप आदर्श निबंध के गुणों का उल्लेख कर सकेंगे, निबंध को विभिन्न चरणों में बांटकर उन पर अनुच्छेद लिख सकेंगे, निबंध के प्रकारों का वर्गीकरण कर सकेंगे, निबंध की रूपरेखा निर्धारित कर उपशीर्षक दे सकेंगे, शीर्षक तथा उपशीर्षकों के अनुरूप निबंध को विस्तार दे सकेंगे। किसी दिए गए विषय पर आवश्यकता अनुसार वर्णनात्मक, विचारात्मक, भावात्मक तथा आलोचनात्मक निबंधों का लेखन कर सकेंगे। उनतीस पॉइंट एक निबंध के गुण। अक्सर विद्यार्थी परीक्षा भवन में कुछ निबंध रट कर पहुंच जाते हैं। यदि उन गिने चुने निबंधों में से प्रश्न पत्र में कुछ आ गया तो बहुत अच्छे, वरना उनके हाथ पैर फूल जाते हैं। कई विद्यार्थी तो इस प्रश्न को छोड़कर ही चले जाते हैं। ऐसी स्थिति से बचने के लिए सबसे पहले अच्छे निबंध के गुणों को पहचानना बहुत आवश्यक है। उससे भी पहले आवश्यक है यह जानना कि निबंध क्यों लिखा जाता है। निबंध लेखन लिखित आत्माभिव्यक्ति की शक्ति का विकास करता है, जिसे स्वतंत्र रचना शक्ति या सृजन शक्ति भी कहते हैं। भाषा के शुद्ध परिमार्जित और प्रभावशाली प्रयोग की क्षमता का विकास करता है। किसी दिए गए विषय पर स्पष्ट और क्रमबद्ध रूप में विचारों को लिपिबद्ध करने के कौशल का विकास करता है। विषय को एक सूत्रता में पिरोने का कौशल विकसित करता है। भाषा और शैली में निखार लाता है। अब आइए निबंध के बारे में कुछ और जानकारी हासिल करें। निबंध शब्द नी प्लस बंध से बना है, जिसका अर्थ है अच्छी तरह से बंधा हुआ। निबंध में व्यक्त किए गए भाव या विचार एक दूसरे से श्रृंखलाबद्ध होते हैं। इसकी भाषा विषय के अनुकूल होती है। इसके माध्यम से नपे तुले शब्दों में अधिक से अधिक बातें कही जाती हैं। निबंध की शक्ति है अच्छी भाषा। भाषा के अच्छे प्रयोग द्वारा ही भावों, विचारों और अनुभवों को प्रभावशाली ढंग से व्यक्त किया जाता है। अच्छे निबंध की विशेषताएं हैं कसावट, प्रभावशाली भाषा, विषयानुकूलता। इसे इस रेखाचित्र से भी समझा जा सकता है।
कसावट। आप पढ़ चुके हैं, निबंध का अर्थ ही है भली भांति बंधा हुआ या कसा हुआ। निबंध में विचार और भाषा दोनों में ही कसावट का गुण होना आवश्यक है। निबंध लिखते समय इस बात का ध्यान रखा जाता है कि उसमें व्यक्ति किए गए विचार या भाव एक निश्चित क्रम में हो और आपस में जुड़े हुए हों। आप अपनी बात को तर्कपूर्ण ढंग से लिखें, जिसे पढ़ने के बाद पाठक किसी निष्कर्ष पर पहुंच सके। उदाहरण के लिए नीचे लिखे दो वाक्यों पर ध्यान दीजिए। एक, ज्ञानी मनुष्य सब प्राणियों को अपने अंदर और अपने आप को सब प्राणियों के अंदर देखता है। दो, ज्ञान वाला जीव हर प्रकार के जीवों को अपने आप के भीतर और अपने को सभी जीवों के बीच में पाता है। उपर्युक्त वाक्यों में एक ही बात को कहने की कोशिश की गई है, किंतु कुछ शब्दों के हेरफेर से दूसरे वाक्यों में कसावट का अभाव हो गया है। इसलिए वाक्य एक को पढ़कर मन पर जैसा प्रभाव पड़ता है वैसा वाक्य दो को पढ़ने से नहीं होता। प्रभावशाली भाषा। शब्द का वाक्य में तथा वाक्य का अनुच्छेद में उचित तथा क्रमबद्ध प्रयोग होने से भाषा में प्रभाव उत्पन्न होता है। अच्छे निबंध में शब्द, वाक्य तथा अनुच्छेद एक विशेष क्रम में गूंथे हुए होते हैं। उनका क्रम और परस्पर संबंध इस प्रकार होता है कि इसमें तनिक भी उलटफेर करने से अस्वाभाविकता आ जाती है। यदि आपके लिखे हुए निबंध में भाषा की यह विशेषता है तो उसे पढ़कर मन पर अच्छा प्रभाव अवश्य ही पड़ेगा। भाषा को प्रभावी बनाने के बारे में आप विस्तार से पहली पुस्तक की पाठ संख्या नौ अच्छा कैसे लिखे में पढ़ चुके हैं। फिर भी याद रहे, निबंध की भाषा सरल, स्पष्ट, व्याकरणिक दृष्टि से शुद्ध, प्रभावपूर्ण और गठी हुई होनी चाहिए। निबंध को लिखते समय यदि आप आवश्यकता अनुसार उदाहरण, दृष्टांत और सूक्तियों का भी प्रयोग करते रहे तो वह और अधिक रोचक तथा प्रभावशाली बन जाएगा। इस गुण को प्राप्त करने के लिए आप निम्नलिखित क्रियाएं कीजिए। अधिक से अधिक पठन का अभ्यास, मुहावरों और लोकोक्तियों का उचित अवसरानुकूल सही प्रयोग, अच्छी बातों का स्मरण, देशाटन और सत्संग या बड़ों से वार्तालाप द्वारा प्राप्त किए गए अनुभव। विषयानुकूलता। निबंध की भाषा विषय तथा विचारों के अनुरूप होनी चाहिए। उदाहरण के लिए सरल तथा सरस विषय पर लिखे गए निबंधों की भाषा भी सरल, मुहावरेदार तथा आम बोलचाल के निकट होगी, किंतु गंभीर और साहित्यिक निबंध में तत्सम शब्दावली तथा साहित्यिक भाषा का प्रयोग आवश्यक हो जाता है। भाषा और शैली की दृष्टि से भाव प्रधान निबंध भावात्मक होगा तो विचार प्रधान निबंध में चिंतन मनन और तर्क वितर्क की अधिकता होगी।
इन विशेषताओं के अतिरिक्त विचारों की मौलिकता और क्रमबद्धता भी अच्छे निबंधों की विशेषता होती है। पाठगत प्रश्न उनतीस पॉइंट एक। एक, निम्नलिखित कथनों को ध्यान से पढ़िए। यदि कथन सही है तो उसके सामने सही का निशान और गलत हो तो गलत का निशान लगाइए। क, निबंध में व्यक्त विचार और भाषा में कसावट होनी चाहिए। यह वाक्य सही है। ख, सुगठित और सुसंबद्ध भाषा से निबंध में अस्वाभाविकता आ जाती है। यह वाक्य गलत है। ग, विचारों के अनुरूप भाषा होने से निबंध का प्रभाव बढ़ जाता है। यह वाक्य सही है। घ, गंभीर और साहित्यिक निबंध की भाषा अधिक मुहावरेदार और आम बोलचाल की भाषा होगी। यह वाक्य गलत है। दिए गए विकल्पों में से सही विकल्प चुनकर निम्नलिखित प्रश्न का उत्तर दीजिए। दो, निबंध लिखने का अभ्यास आवश्यक है क्योंकि यह क, दृष्टांतों और सूक्तियों का उचित प्रयोग करना सिखाता है, ख, लेखन कौशल में निपुण बनाता है, ग, विभिन्न विषयों पर अपने विचार व्यक्त करना सिखाता है, घ, उपर्युक्त तीनों। इसका सही उत्तर है घ, उपर्युक्त तीनों। उनतीस दशमलव दो निबंध के अंग। निबंध का आकार निश्चित नहीं किया जा सकता क्योंकि विषय के अनुसार वह सीमित भी हो सकता है और कुछ बड़ा भी, लेकिन इतना तो तय है कि अपने विचारों को सुसंगत और क्रमबद्ध रूप में लिखना चाहिए। आप अपनी बात कहाँ से शुरू करें, क्या-क्या लिखें और अंत कैसे करें, इसके लिए आवश्यक है कि निबंध लिखने से पहले उसकी रूपरेखा बना ली जाए। एक प्रकार से निबंध का पूरा खाका तैयार करना ही रूपरेखा कहलाता है। रूपरेखा बनाने से पूर्व हम यह जान लें कि निबंध के तीन अंग होते हैं: प्रस्तावना या भूमिका, मुख्य अंश या विषय वस्तु का विवेचन, उपसंहार या अंत। आइए अब हम निबंध के अंगों को विस्तार से जानें। प्रस्तावना। निबंध के प्रारंभ में उसकी प्रस्तावना या भूमिका लिखी जाती है। निबंध की प्रस्तावना रोचक तथा विषय वस्तु को स्पष्ट करने वाली होनी चाहिए। इसके द्वारा पाठक के मन में निबंध को विस्तार पूर्वक पढ़ने की उत्सुकता जाग उठती है। प्रस्तावना संक्षिप्त किंतु प्रभावशाली होनी चाहिए। निबंध का पहला अनुच्छेद ही उसकी प्रस्तावना या भूमिका होता है। जहां तक संभव हो थोड़े वाक्यों में ही निबंध के मुख्य विषय के बारे में संकेत कर देना चाहिए। मुख्य अंश। प्रस्तावना के बाद निबंध का महत्वपूर्ण भाग मुख्य अंश होता है। यहाँ विषय वस्तु का विस्तृत विवेचन किया जाता है। निबंध से संबंधित सामग्री को चार पांच छोटे बड़े अनुच्छेदों में इस प्रकार व्यक्त किया जाता है कि उसके सभी पहलुओं पर प्रकाश पड़ सके। मुख्य घटना, भाव या विचार प्रस्तुत करते समय उसके क्रम का ध्यान रखना आवश्यक है। साथ ही विचार तर्क संगत हो और भाषा प्रभावशाली।
विषय की पुष्टि के लिए जो भी उदाहरण, दृष्टांत या प्रमाण चुने जाए वे सरल, आकर्षक तथा प्रभावोत्पादक हो। जहां तक संभव हो वे पाठक के दैनिक जीवन के अनुभवों से संबंधित हो। प्रत्येक मुख्य विचार या बात के लिए एक अनुच्छेद बनाया जाए। सभी अनुच्छेद आपस में इस प्रकार संबद्ध हो कि विचारों की एक अटूट श्रृंखला बनी रहे, विचार एक दूसरे से जुड़े रहे। हम पढ़ चुके हैं कि निबंध लेखन में अच्छी भाषा शैली का बड़ा महत्व है। यदि भाषा विषय के अनुरूप हो तथा शुद्ध, सरल, स्पष्ट, कसी हुई तथा प्रभावशाली हो तो पाठक निबंध को पढ़कर प्रभावित होगा। निबंध लेखन के समय सामान्यतः समास शैली का प्रयोग किया जाना चाहिए। उपसंहार। निबंध का अंतिम भाग उपसंहार कहलाता है। यहाँ विषय वस्तु के विवेचन के आधार पर निष्कर्ष प्रस्तुत किए जाते हैं। कभी-कभी लेखक अपना विचार या प्रतिक्रिया भी व्यक्त करता है। निबंध का अंत ऐसा होना चाहिए कि उसका स्थायी प्रभाव पाठक पर पड़ सके। प्रस्तावना की भांति उपसंहार भी एक ही अनुच्छेद का होता है। संक्षिप्त होने पर भी निबंध का यह अंश पाठक को प्रभावित करने की सबसे अधिक क्षमता रखता है। निबंध का मूल्यांकन करते समय परीक्षक उपसंहार को अवश्य पढ़ता है। यही वह कसौटी है जिस पर परख कर प्रायः परीक्षक अंक देने का निर्णय करता है। अतः उपसंहार संक्षिप्त, सुसंगठित, स्पष्ट और शुद्ध होना चाहिए। किसी लोकोक्ति, सूक्ति अथवा अभिष्ट सामग्री के समावेश से इसका अंत करें तो प्रभावी रहता है। पाठगत प्रश्न उनतीस दशमलव दो, निम्नलिखित कथनों के रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। क, निबंध के प्रारंभ में भूमिका या डैश लिखी जाती है। इसका उत्तर है प्रस्तावना। ख, मुख्य अंश लिखते समय विषय वस्तु का क्रमानुसार डैश किया जाता है। इसका उत्तर है विवेचन या वर्णन। ग, निबंध की भाषा विषय के डैश होनी चाहिए। इसका उत्तर है अनुसार या अनुरूप। घ, डैश में प्रायः निबंध का निष्कर्ष होता है। इसका उत्तर है उपसंहार। उनतीस दशमलव तीन निबंध की रूपरेखा। निबंध की रूपरेखा प्रायः दो प्रकार से बनाई जा सकती है, विस्तृत तथा संक्षिप्त। यदि रूपरेखा में प्रत्येक बिंदु के साथ साथ महत्वपूर्ण तथ्य, घटना, विचार तथा उद्धरण आदि लिखते हैं तो वह विस्तृत रूपरेखा कहलाती है। जहां केवल मुख्य बिंदुओं को ही लिख दिया जाए उसे संक्षिप्त रूपरेखा कहते हैं। नीचे दिए गए उदाहरणों में यह बात आपको अधिक स्पष्ट हो जाएगी। क, विस्तृत रूपरेखाएं। मान लीजिए हमें वायुयान शीर्षक से एक निबंध लिखना है।
इसकी रूपरेखा बनाने से पूर्व किसी पुस्तक या विशेषज्ञ से हमें यह जानकारी प्राप्त करनी होगी कि वायुयान का आविष्कार कब, कहाँ और कैसे हुआ। उसकी बनावट और कार्य प्रणाली की सामान्य जानकारी भी हमें अपने अनुभव तथा चिंतन से खोजनी होगी। आइए वायुयान शीर्षक निबंध की एक विस्तृत रूपरेखा बनाएं। यह एक वर्णनात्मक निबंध है। वायुयान वर्णनात्मक निबंध। प्रस्तावना। पक्षियों को देखकर मनुष्य की उड़ने की कल्पना, परियों की कहानी, उड़न खटोला, पुष्पक विमान आदि की कल्पना से इस भावना को बल मिलता है। मुख्य अंश, वायुयान का आविष्कार। अठारहवीं शताब्दी में हाइड्रोजन के गुब्बारे की उड़ान का चलन प्रारंभ। जर्मनी में अठारह सौ सत्तानवे ईस्वी में प्रथम वायुयान की कल्पना अमेरिका के रॉबर्ट ब्रदर्स द्वारा वायुयान का आविष्कार। वायुयान की बनावट। इसका शरीर, आगे एल्यूमिनियम का इंजन, जहाज के दोनों ओर पंखे, प्रोपेलन द्वारा वायुयान में गति, पहिए की सहायता से उड़ना तथा उतारना संभव। वायुयान से लाभ तथा हानि। स्वयं विचार कर लिखें। उपसंहार। वायुयान का उपयोग बढ़ रहा है। विभिन्न देशों तथा संस्कृतियों में एकता तथा मेल मिलाप बढ़ाने में वायुयान की महत्वपूर्ण भूमिका, वसुधैव कुटुंबकम का स्वप्न साकार। इसी प्रकार यदि आपको समय के सदुपयोग विषय पर एक विचारात्मक निबंध लिखना है तो इससे संक्षिप्त सामग्री के संकलन के लिए किसी पुस्तक या पत्रिका की तलाश में समय न गंवाकर अपने घर या पड़ोस के किसी अनुभवी व्यक्ति से वार्तालाप द्वारा कुछ नए बिंदु मिल सके तो लेना अच्छा ही रहेगा। समय से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण व्यक्तियों के विचार बिंदु, सूक्ति, श्लोक आदि देना भी सार्थक सिद्ध होगा। ख संक्षिप्त रूपरेखाएं। संक्षिप्त रूपरेखाओं की आवश्यकता प्रायः तब पड़ती है जब तुरंत निबंध लिखना हो, जैसे परीक्षा भवन में निबंध लगभग तीस या चालीस मिनट में ही लिखना होता है। वहाँ पाठ्य सामग्री के चुनाव का समय नहीं होता, वहाँ अपने आप सामग्री का निर्धारण करते हुए निबंध लिखना होता है। ऐसे अवसर पर निबंध लेखन से पूर्व संक्षिप्त रूपरेखा बना लेना अच्छा रहता है। वैसे कुछ लोग बिना रूपरेखा के भी निबंध लिखना प्रारंभ कर देते हैं। आपको यदि जल्दी में भी निबंध लिखना हो तो भी कम से कम उसकी संक्षिप्त रूपरेखा बना लेना अच्छा रहेगा। नीचे कुछ निबंधों की संक्षिप्त रूपरेखाएं दी गई है, इन्हें ध्यान से पढ़िए। आधुनिक शिक्षा प्रणाली के गुण दोष, विचारात्मक निबंध। प्रस्तावना। जीवन में शिक्षा का महत्व। मुख्य अंश, आधुनिक शिक्षा पद्धति, गुण दोष, समाज के सभी वर्गों के लिए शिक्षा का समान अवसर, नवीन शिक्षा पद्धति, व्यक्तित्व के समन्वित विकास पर बल। उपसंहार, आधुनिक शिक्षा पद्धति व्यक्ति के सामाजिक, आर्थिक तथा चारित्रिक विकास में साधक।
उपर्युक्त रूपरेखा को पढ़ने के बाद आपको स्पष्ट हो गया होगा कि उनकी सहायता से निबंध लेखन सरल हो जाता है। लिखते समय हम किसी बिंदु को भूल न जाए, इसलिए उन्हें पहले से नोट कर लेना अच्छा रहता है, किंतु इन्हें संकेत मात्र समझना चाहिए। निबंध लिखते समय भाव या विचारों के प्रवाह में यदि कोई नए बिंदु ध्यान में आ जाए तो उन्हें लिख लेना चाहिए। साथ ही रूपरेखा में निर्धारित कोई बिंदु यदि अनावश्यक लगे तो उसे छोड़ देने में भी संकोच नहीं करना चाहिए। आप जानते हैं कि प्रायः कुशल लेखक कागज पर रूपरेखा निर्माण किए बिना भी निबंध लिखना प्रारंभ कर देते हैं। रूपरेखा का निर्माण निबंध लेखन के समय उनके मस्तिष्क में स्वतः ही क्रमबद्ध होता रहता है। आप भी जब निबंध लेखन में अभ्यस्त हो जाएंगे तो विस्तार पूर्वक रूपरेखा बनाने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। परीक्षा भवन में निबंध का सवाल सबसे अंत में करना अच्छा रहता है, परंतु प्रक्रिया पहले से ही प्रारंभ कर देनी चाहिए, जैसे निबंध के विषय का चुनाव, उसकी रूपरेखा उत्तर पुस्तिका के अंतिम पृष्ठ पर बना लेनी चाहिए। अन्य प्रश्नों के उत्तर देते समय यदि विषय से संबंधित बिंदु, कहावत, लोकोक्ति, श्लोक आदि याद आते जाए, उन्हें एक जगह पर लिखते जाना चाहिए। इसके लिए प्रश्न पत्र की सहायता भी ली जा सकती है, अर्थात प्रश्न पत्र में दिए गए कवितांश तथा गद्यांशों में से उदाहरण स्वरूप अंश रेखांकित कर लेने चाहिए। पाठगत प्रश्न छब्बीस दशमलव तीन एक। नीचे कुछ कथन दिए गए हैं, इन्हें ध्यान से पढ़िए। कथन सही हो तो उसके सामने सही का निशान और गलत हो तो गलत का निशान लगाइए। क, बिना रूपरेखा बनाए निबंध लिखा ही नहीं जा सकता, यह वाक्य गलत है। ख, निबंध की संक्षिप्त रूपरेखा में केवल मुख्य बिंदुओं का संकेत होता है, यह वाक्य सही है। ग, जल्दी में निबंध लिखना हो तो उसकी विस्तृत रूपरेखा बनानी चाहिए, यह वाक्य गलत है। निबंध लिखते समय बनाई गई रूपरेखा का अक्षरशः पालन करना अनिवार्य है, यह वाक्य गलत है। कुशल निबंध लेखक कागज पर रूपरेखा बनाए बिना भी निबंध लिख सकता है, यह वाक्य सही है। दो, दिए गए विकल्पों में से सही उत्तर पर सही का चिन्ह लगाइए। निबंध की रूपरेखा लिख लेना आवश्यक है क्योंकि क, हम निबंध के हर बिंदु को याद रखते हैं। ख, निबंध का रूप स्पष्ट हो जाता है। ग, सूक्तीय उदाहरणों को प्रयोग कर सकते हैं। घ, परीक्षा में अच्छे अंक प्राप्त होते हैं। इसका सही उत्तर है ख, निबंध का रूप स्पष्ट हो जाता है।